देश में सनातन धर्म को लेकर लगातार बार बार बयानबाजियों का सिलसिला गरमाते हुए नजर आ रहा है। एक तरफ जहां आईएनडीआईए अलायंस के गठबंधन के बाद आईएनडीआई अलायंस के नेता जो है लगातार सनातन धर्म पे विवादित बयान देते हुए नजर आ रहे हैं। सबसे पहले एम के स्टालिन के पुत्र ने सनातन धर्म की जो तुलना है वो डेंगू, मलेरिया और कोरोना जैसी बीमारी से कर दी थी। उसके बाद लालू प्रसाद यादव के करीबी और राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने कह दिया था कि जो टीका चंदन लगाते हैं वही देश को बर्बाद कर रहे हैं। और इन सारे बयानबाजियों के बीच लगातार लालू प्रसाद यादव और rabri devi मंदिरों का दौरा करते हुए नजर आए। बीते दिनों वो हरिहर नाथ मंदिर गए थे जो कि सोनपुर में है और अब वो देवघर जा रहे हैं, जिसको लेकर राजद कार्यकर्ताओं में झारखंड के काफ़ी ज़्यादा उत्साह नजर आ रहा है। एक तरफ जहां वह बयानबाजियों का सिलसिला शुरू हो गया है और दूसरी तरफ लालू प्रसाद यादव और rabri devi लगातार ही मंदिरों के दर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं और ये कहते हुए नजर आ रहा है कि हम सनातन धर्म को कितना ज़्यादा मानते हैं। लेकिन इन सारे बयानबाजियों के बीच भारतीय जनता पार्टी भी पीछे नहीं हट रही है और लगातार ये कह रही है कि जो महागठबंधन है, ठक गठबंधन है और आईएनडीआई अलायंस के जो नेता हैं सनातन धर्म को ख़त्म करना चाहते हैं, भारत को बर्बाद करना चाहते हैं और भारत को बार-बार बदनाम करना चाहते हैं। सनातन धर्म की बात करें तो देश का सबसे पुराना, विश्व का सबसे पुराना धर्म है और इसको लेके लगातार विवादित बयान दिया जा रहा है आईएनडीआई अलायंस को लेकर, और जिसके बाद अब लगातार लालू यादव और उनकी पत्नी जो है वो पूजा अर्चना करते हुए नजर आए। बीते दिनों जब वो हरिहरनाथ मंदिर गए थे सोनपुर में, तभी भी एक वायरल वीडियो सामने आया था जहां लालू प्रसाद यादव शिवलिंग के साथ ही हाथ धोते हुए नजर आ रहे थे। उस पर भी काफ़ी ज़्यादा बयानबाजी हुई। अब जब वो देवघर जा रहे हैं, ये भी देखना होगा कि देवघर में क्या कुछ तस्वीरें निकल के आती है और जब वो देवघर जा रहे हैं तो क्या जो इल्ज़ाम आईएनडीआई अलायंस पे लगे हैं वो सुधर सकते हैं या फिर वापस से आईएनडीआई अलायंस दिक्कत में आ सकती है, क्योंकि जगदानंद सिंह के बयान के बाद भारतीय जनता पार्टी लगातार महागठबंधन और आईएनडीआई अलायंस पर हावी होते हुए नजर आ रही है। उन्होंने कहा था कि जो लोग टीका चंदन करते हैं वही देश को बर्बाद करते हैं और लगातार ऐसे बयान भारत की राजनीति में और देश की राजनीति में गरमाए हुए हैं। सनातन धर्म को लेकर विवाद बढ़ते जा रहा है, जहां एक तरफ आईएनडीआई अलायंस के लोग कहते थे कि भारतीय जनता पार्टी धर्म की राजनीति करती है, तो अब दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी और एनडीए कह रही है कि सनातन धर्म को खत्म करना चाहते हैं आईएनडीआई अलायंस और महागठबंधन के लोग। लेकिन अब जब लालू यादव लगातार मंदिरों का दौरा कर रहे हैं तो शायद तस्वीरें कुछ बदल सकती है। देवघर जा रहे हैं आज और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है कि लालू प्रसाद यादव और rabri devi देवघर के लिए कुछ ही देर में रवाना होंगे। बहरहाल मेरा नाम स्नेहा गुप्ता है और आप IVTV देख रहे हैं।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं।
आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।